जो हर साल अच्छे से रूटीन हमेशा पढ़ाई करते हैं। एक वो बच्चे होते हैं जो हर साल एग्जाम के समय सोचते हैं अरे यार अपन ने पहले पढ़ा नहीं इसलिए इतना बर्डन रहता है, इससे अच्छा तो मैं पूरा साल जुलाई से ही दो दो तीन तीन घंटे रोजाना पढ़ा होता तो इतनी दिक्कत नहीं आती और आगे से तो। तो जो बच्चे सात सात साल से तैयारी कर रहे हैं, पांच साल से तैयारी कर रहे हैं, वो भी मुंह लटका के हमें पूछते हैं, सर क्या वाकई जनवरी में हो जाएगा एग्जाम, थोड़ा और टाइम नहीं मिलेगा? हम उनको कहते हैं सात साल तो हो गए और कितना टाइम चाहिए तुम्हें। तो इसलिए प्लीज ये जो सोलह सत्रह साल वाले जो बच्चे हैं, आप टेंशन फ्री रहो। तीन से चार साल पांच साल लगते हैं इस प्रिपरेशन में, और अगर आपको टॉप करना है तो, और कहीं लटकना है तो एक अलग बात है। या फिर आपके फंडामेंटल्स, आपके फाउंडेशंस इतने ज्यादा मजबूत हैं कि आपने शुरू से लेके सिक्स क्लास के बाद से आप इतने सिंसियर रहे हो, आप हर साल बहुत अच्छी पढ़ाई की है आपने और रूटीन पढ़ाई की है। दो तरह के स्टूडेंट होते हैं जो कि एक तो जो हर साल अच्छे से रूटीन हमेशा पढ़ाई करते हैं, एक वो बच्चे होते हैं जो हर साल एग्जाम के समय सोचते हैं अरे यार अपन ने पहले पढ़ा नहीं इसलिए इतना बर्डन रहता है, इससे अच्छा तो मैं पूरा साल जुलाई से ही दो दो तीन तीन घंटे रोजाना पढ़ा होता तो इतनी दिक्कत नहीं आती और आगे से तो रोजाना एक दो एक दो घंटे नियमित पढ़ाई करेंगे ताकि लास्ट में बर्डन नहीं आए। और हर साल वापस जब एग्जाम आता था तो ज्यादा 99% स्टूडेंट उसी कैटेगरी के होते हैं। फिर एक आधा परसेंट कोई बच्चे होते हैं जो जुलाई से ही पढ़ते हैं, तो वो फिर उनको कोई दिक्कत नहीं है, उनके लिए तो भले ही जो इधर पढ़ाई कंप्लीट हुई कोई सा ही एग्जाम ले लो, क्योंकि वो सारी चीजें उनको बहुत अच्छे से याद होती है। तो आप सभी लोग उनमें उस कैटेगरी में नहीं हो, इसलिए आप निश्चिंत रहो। पांच साल इस तैयारी में लगते हैं और दो साल यहाँ कोचिंग इंस्टीट्यूट में निकल जाएंगे, उसके बाद सेल्फ स्टडी ही करनी है, क्योंकि हर एक स्टूडेंट का सिलेक्शन जो है वो सेल्फ स्टडी से होता है। कोचिंग इंस्टीट्यूट का जो रोल है वो आपके बेसिक फंडामेंटल्स क्लियर करना। आप सीधे पॉलिटी पढ़ने बैठते या सीधे इकोनॉमी पढ़ने बैठते, केवल बुक्स से इकोनॉमी पढ़ते तो शायद इकोनॉमी के जो कंसेप्ट है वो उतने क्लियर नहीं होते आपके दिमाग में। लेकिन अगर अब टीचर है तो उसने एक खाका बना दिया तो बेसिक्स जो है इकोनॉमी के वो बहुत अच्छे से क्लियर हो गए, और उसके बाद अब कोई भी चीज इकोनॉमी से रिगार्डिंग कुछ भी पढ़ोगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगी। तो इसलिए आपको खुद को बाद में जो पढ़ना है और खुद की मेहनत से ही, खुद की पढ़ाई से ही, खुद की इंटेलिजेंस से ही आप लोगों का सिलेक्शन होगा। ये बात आप अच्छे से अपने दिमाग के अंदर फिट कर दें।
कि केवल कोचिंग से सिलेक्शन नहीं होता। सिलेक्शन कोचिंग फंडामेंटल्स क्लियर करवाता है, बेसिक्स क्लियर करवाता है, उसके बाद हर स्टूडेंट खुद मेहनत करता है और खुद की काबिलियत से सेलेक्ट होता है। तो दो साल बाद आपको अपने आप को पॉलिश करने में जो है वो और टाइम लगेगा, तो दो साल आगे भी लगेंगे, इसलिए निश्चिंत रहें, आपके पास समय ज्यादा नहीं है। अगर ये फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर वाले बच्चे सोच रहे हैं हमारे पास तो इतना टाइम पड़ा है क्या करेंगे, तो ये आपकी गलतफहमी है। आपके पास बिल्कुल ही टाइम नहीं है, बहुत ही कम टाइम है आपके पास, इसलिए ऐसा न माने कि आपके पास टाइम बहुत ज्यादा है।